पावरफुल होता है, मतलब इन्वेस्टमेंट ज़्यादा भी होती है। अच्छा, प्रश्न है, बाप की किस आज्ञा को पालन करने वाले बच्चे ही पारस बुद्धि बनते हैं? बाप की किस आज्ञा को पालन करने वाले बच्चे? है देह के सब संबंधों को भूलकर बाप को और राजाई को याद करो। रिक्वेस्ट नहीं है, आज्ञा है। यही सदगति के लिए सदगुरु की श्रीमत है। जो इस श्रीमत को पालन करते हैं, अर्थात देही अभिमानी बनते हैं, वही पारस बुद्धि बनते हैं। जितना जितना आज्ञा का पालन करेंगे उतना दिल पर चढ़ेंगे। अच्छा, गीत है, आज अंधेरे में है इंसान। आगे।
दीदी ये तो ज्यादा याद नहीं है। आज अंधेरे में है इंसान, ज्ञान का सूरज चमका दे भगवान, इतना सा ही कुछ याद है।
भटक रहे हैं राह दिखा दो भगवान राह दिखा दो, आगे भूल गया।
जब पुकारते जा रहे हैं, अंधेरे में है हम लोग। जब तक ज्ञान नहीं था सभी डार्क में थे। कहते ना तुमने मुझे, you have kept me in dark, अभी तक अंधेरे में रखा। तो ज्ञान ये है रोशनी, खराब है। ओम शांति। ये कलयुगी दुनिया है, सब अंधेरे में है, इसलिए अंधेरा है। यही भारत सोजरे में था। देखो कल क्या था <laughs> आज क्या है। जब ये भारत स्वर्ग था, यही भारतवासी जो अब अपने को हिंदू कहलाते हैं, ये असल देवी देवताएं थे। भारतवासी स्वर्गवासी थे। जब कोई धर्म नहीं था, एक ही धर्म था, स्वर्ग, वैकुंठ, बहिश्त, हेवन, ये सब भारत के नाम थे। भारत प्राचीन पवित्र बहुत बहुत धनवान था। अभी तो भारत कंगाल, क्योंकि अब कलयुगी है। वह सतयुगी, तुम सब भारत, वह सतयुग था जब ये सब था।
तुम सब भारतवासी हो, तुम जानते हो हम अंधियारे में हैं। जब स्वर्ग में थे तो सोजरे में थे, अंधेरे में थे, कुछ पता नहीं था। और अंधेरे में क्या-क्या प्रॉब्लम होती है, एक तो पता नहीं चलता है किसका, और फिर भटक भी जाता है,
ठोकर खाते हैं।
भटकन। तीसरा, हाँ, ठोकर खाता है, क्योंकि पता नहीं चलता है ना, तो यहाँ गिर गया, वहां गिर गया। और फिर अंधेरे में डर लगा रहता है कि क्या पता कहीं पैर ऐसा ना पड़ जाए, कहीं ऐसा ना हो जाए। तो आज आत्माओं को डर क्यों लगा है? क्यों सब कॉमन कंप्लेन है, मन भटक रहा है? क्योंकि ये ज्ञान के रोशनी, हम लोग कंफर्म्ड है ना, बेस्ट होना है, the best. हम्म, कोई जैसे हम पुरुषार्थ कर ही रहे हैं ना, कुछ हुआ हम कहते हैं सुरक्षित आने ही वाला है, यही पुरुषार्थ चल रहा है ना सबका, मतलब संकल्प ही नहीं, डाउट ही नहीं। तो ये अंधेरा और ये रोशनी। तो बाबा कहते हैं आज अंधेरे में, तो पहले पता था कि हम अंधेरे में थे। अगर अभी भी ऐसा संकल्प चलता है कहीं ऐसा ना हो, मतलब डर वाला, तो मतलब अंधेरे में। नए नए आते हैं, स्वर्ग के राज राजेश्वर राज राजेश्वरी लक्ष्मी नारायण थे, उनको सुखधाम कहा जाता है। अभी सब जीवन बंद में है, खास भारत, आम दुनिया रावण की जेल शोक वाटिका में है। ऐसे नहीं कि रावण सिर्फ लंका में था और राम भारत में था और उसने आकर सीता चुराई। ये सब है दंत कथाएं, गीता है मुख्य। अगर इतना बड़ा शास्त्र बना जो उसका रोल मॉडल, मतलब वो केवल गाओ, आज रामायण रखो, गाते जाओ, भागवत सप्ताह करते जाओ, तो भी उसका महात्म है, पुण्य है। तो इसका मतलब वो एक व्यक्ति से कनेक्टेड नहीं होगा ना, एक रावण एक सीता, बहुत ही बड़ा वो रियल एपिसोड हुआ होगा। तो वो एक समष्टि का सूचक था, इस कारण वो इतना माना हुआ था। तो बाबा कहते हैं तुम सब तो ऐसे नहीं ना, ये सब है दंत कथा है। मनुष्य तो कोई की सदगति कर न सके। सतयुग में था जीवन मुक्त देवी देवता है जिन्होंने ये वर्षा कलयुग अंत में पाया था। भारत को ये पता ही नहीं था, ना कोई शास्त्र में है। शास्त्र तो सब है भक्ति मार्ग के लिए, वह सब भक्ति मार्ग का ज्ञान है। सदगति मार्ग का ज्ञान मनुष्य मात्र में है नहीं। बाप कहते कि मनुष्य मनुष्य के गुरु बन नहीं सकते, गुरु कोई सदगति दे नहीं सकते। वह गुरु कहेंगे भक्ति करो, दान पुण्य करो, भक्ति द्वापर से चली आई है। सतयुग त्रेता में है, द्वापर कलयुग में भक्ति, सतयुग त्रेता में है। हम्म, बहुत एक्यूरेट।
प्रारब्ध।
हम्म,
ज्ञान प्रारब्ध।
प्रारब्ध। प्रारब्ध।
ज्ञान की प्रारब्ध, प्रारब्ध नहीं। और संगम युग में है
हम्म। हम्म,
ज्ञान।
ज्ञान, प्रभु से ज्ञान मिल रहा है, शिव बाबा से।
ज्ञान। तो ज्ञान और सतयुग त्रेता में ज्ञान नहीं है, ज्ञान की प्रारब्ध है। भी वो बहुत क्लियर होना चाहिए। ये नहीं कहेंगे हम सतयुग त्रेता में बहुत ज्ञानी थे, तो रिजल्ट है उसका। तो बाबा कहते हैं तो वो प्रारब्ध ही जीवन है। ऐसे नहीं वहां ये ज्ञान चला आता है। ये जो वर्षा भारत को था ये बाप से संगम पर ही मिला था, जो फिर अभी तुमको मिलता है, मिल रहा है। भारतवासी नरकवासी महान दुखी बन जाते हैं, तब पुकारते हैं, हे पतित पावन दुख हरता सुख करता। किसका? सर्व का। क्योंकि खास भारत दुनिया आम में पांच विकार है ही। बाप है पतित पावन। बाप कहते हैं, शिव बाबा कहते हैं, सामने शिव बाबा है। मुझे आत्मा को एक एक आज रोशनी लेनी है ना, एक एक किरणें मेरी चमक बढ़ेगा। तो देखो बाबा कहते हैं ही मैं कल्प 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 के संगम युग पर आता हूँ। बाबा को फील करे, बाबा बोल रहा है मेरे सामने, किरणें फैलाया हुआ। मैं कल्प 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 के संगम पर आता हूँ, सर्व का सदगति दाता बनता हूँ। अबलाओ, अहिल्याओ, गणिकाओ और कुब्जाओ और, और किसका उद-, उद्धार वाला वर्ड कौन से हाँ, और गुरु लोग जो है उनका भी उद्धार मुझे करना है। मीन्स हर सेक्शन ऑफ कम्युनिटी, पर्टिकुलरली ये वाले, जिसको क्यों बाबा ने अबलाओ, अहिल्याओ, गणिकाओ इसको बोला, जो रिजेक्टेड सेक्शन है सोसाइटी की, ना, सॉर्ट ऑफ छोटी नजर से देखा जाता है। रिजेक्टेड मतलब कोई ऐसे नहीं कि उनको अलग रखा जाता है, छोटी नजर से देखा जाता है ये वाले सेक्शन। और दूसरा जो इसको बहुत बड़ी नजर से देखा जाता है, गुरु लोग। <laughs> दोनों को, दोनों का उद्धार करना आता है, क्योंकि ये तो है ही पतित दुनिया, पावन दुनिया सत्य को कहा जाता है। भारत में लक्ष्मी नारायण का राज्य था। ये भारतवासी नहीं जानते कि ये स्वर्ग के मालिक थे। पतित खंड माना, पतित खंड माना
द्वापर कलयुग।
इम्प्योर बोला, नेम ऑफ द युग नहीं, इम्प्योर मतलब ही बड़ा अच्छा नाम है।
देह अभिमान।
इम्प्योर खंड मतलब झूठ खंड, झूठ है।
ओके।
पावन खंड माना सच खंड। प्योर जो होता है वो रियल होता है, पतित जो होता है इम्प्योर मतलब ही झूठ। डालडा घी होता है, प्योर घी होता है, क्या फर्क होता है बोलो जी? घी वाले, घी वाला है कोई? और कुछ भी मनमत श्रीमत में मिक्स नहीं करना, तब मेरे लिए सचखंड शुरू हुआ। अपनी एक भी मनमत मिक्स की तो फिर सचखंड नहीं, सचखंड नहीं है, सचखंड के मालिक नहीं बनेंगे फिर। भारत पा, पावन खंड था, इन लक्ष्मी नारायण की सूर्यवंशी डिनेस्टी थी। ये भारत है अविनाशी खंड जो कभी विनाश नहीं होता। जब इनका राज्य था तो और कोई खंड ही नहीं था, ये सब बाद में आते हैं। देखो प्योर में सब लोग नहीं आ सकते, मतलब वो एक ही होता है, सच्चा तो हर चीज एक ही होती है ना। इसलिए जब देवी देवता धर्म था तो और कोई राज्य हो ही नहीं सका, क्योंकि एक ही होगा, प्योर एक ही होगा। बाद में क्यों धर्म और होते गए, खंड और होते गए, डिवीजन ऑफ भारत होता गया, क्योंकि झूठ था। झूठ होता है तो वो बहुत होते। सच एक ही, जब हर चीज सच में, जैसे हम इधर क्लास कर रहे हैं, ये हकीकत है, ये एक ही है। अब इसमें दो चार बातें नहीं हो सकती है। कोई भी इवेंट जो है हो रहा है, सच सामने है, वो एक ही होता है। हाँ, फिर अलग-अलग वे से उसको वो बोलेगा नहीं, नहीं कर रहे हैं, इस तरफ था, ये था, वो था, वो बहुत सारी बातें। कोई कहेगा ऐसा, कोई कहेगा ऐसा।
ये भारत है अविनाशी खंड। जब इनका राज्य था तो और कोई खंड नहीं था। शास्त्रों में सबसे बड़ी भूल तो यह की है जो कल्प लाखों वर्ष का लिख दिया। बाप कहते न तो कल्प लाखों वर्ष का होता, न सतयुग लाखों वर्ष का होता। कल्प की आयु पांच हजार वर्ष है। यह फिर कह देते कि मनुष्य चौरासी लाख जन्म लेते, मनुष्य को कुत्ता बिल्ली आदि बना दिया है, परंतु उनका जन्म अलग है। चौरासी लाख वैरायटी है, मनुष्य की वैरायटी एक है, उनके ही चौरासी जन्म है। बाप कहते हैं वापस, बाबा बोल रहे हैं, बाबा खुद कहते हैं, बाप कहते हैं ले रहे हो कितनी किरणें ली बाबा की। एक एक पॉइंट जैसे जैसे जा रहा है अंदर, ये फील करे कि बाबा की एक एक पावर अंदर जा रही है। हम्म, इस तरह बाप कहते बच्चे तुम आदि सनातन देवी देवता धर्म के थे। बाबा खुद बोल रहा है भारतवासी अपने धर्म को ड्रामा प्लान अनुसार भूल गए हैं। कलयुग अंत में बिल्कुल पतित बन पड़े हैं। फिर बाप आकर संगम पर पावन बनाते हैं। इनको कहा जाता है दुखधाम। फिर पाठ सुखधाम में होगा। बाप कहते हे बच्चों तुम भारतवासी स्वर्गवासी थे, फिर तुम चौरासी जन्म जन्मों की सीढ़ी उतरते उतरते हो। सतों में रजो तमो में, सतों से रजो तमो में जरूर आना है। तुम देवताओं जितना धनवान, और स्टार्टिंग में बाबा ने कहा कि बच्चे तुम देवी देवता धर्म के थे, तुम देवताओं जितना धनवान, एवर हैप्पी एवर हेल्दी कोई नहीं होता है। एक्सरसाइज करेंगे वहां
माँ कंचन काया है, प्रकृति सतो प्रधान है, कुछ करने की जरूरत रिलैक्स।
सैर करने तो जाएंगे ना।
को तकलीफ ही है। देवताओं के जीवन लाइफस्टाइल ही इतना एक्यूरेट है। ग्रेन ईटर थोड़ी थे, फ्रूट ईटर थे, तो ये सब करने की जरूरत ही नहीं थी। मन चंगा <laughs> और
देवता दादी ने बताया है सुबह का उसका ड्रेस अलग होगा, वो पहन।
ever happy ever healthy exact figure, जरूरत ही नहीं, एक्सरसाइज करो, न मोटा न पतला, कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं। बहुत सारा टाइम वैसे ही बच जाएगा। भारत कितना साहूकार था। देखो सुबह सुबह का हमारा न मुरली और न एक्सरसाइज और न प्राणायाम, सुबह का टाइम जो तीनों आज एक प्रेशर हो जाता है। लोग सोचते मुरली सुने तो एक्सरसाइज रह जाती है, एक्सरसाइज करो तो मुरली रह जाती है। <laughs> तीनों नहीं होगा वहाँ।
तो बाबा कहते हैं, भारत कितना साहूकार था, हीरे जवाहरात तो बड़े बड़े पत्थरों में सलते, कितने तो टूट गए। बाप तुम बच्चों को स्मृति दिलाते हैं, बच्चे वापस बाबा सामने, तुमको मैंने कितना साहूकार बनाया था, तुम सर्वगुण संपन्न सोलह कला संपूर्ण थे। यथा राजा रानी इनों को धन भगवान भगवती भी कह सकते हैं, परंतु बाप ने समझाया कि भगवान एक है, वह बाप है। सिर्फ ईश्वर व प्रभु कहने से वह भी याद नहीं आता। देखो हम प्रभु नहीं कहते, किसी ने अभी कहा प्रभु का है, प्रभु से ध्यान, अभी ये प्रभु प्रभु वर्ड नहीं यूज करते हम, ईश्वर वर्ड भी यूज नहीं करते, बाबा लविंग वर्ड। नो आपको कहे, आपको जैसे कहे कि अरोरा जी, और एक कहे भाई, कौन सा प्यारा लगता है अरोरा जी। हम लोग कोई जी वर्ड नहीं यूज करते इवन किसी को भी बोलने के लिए भी कि वरालिका जी, हम्म, <laughs> हेमलता जी नहीं यूज करते। हम क्या कहते हैं, बहन भाई, ऐसे वर्ड यूज करते आपस में भी जब एड्रेस करते हैं तो। तो बाबा कहते हैं सिर्फ ईश्वर प्रभु कहने से वो याद नहीं आता, वो सभी आत्माओं का बाप है, ये तो है बेहद का बाप। वह समझाते कि भारतवासी तुम जयंती मन, भारतवासी कि भारतवासी तुम जयंती मनाते हो, परंतु असल में बाप कब आए थे ये कोई भी नहीं जानते। है ही आयरन एजेड पत्थर बुद्धि। पारसनाथ थे, इस समय तो पत्थरनाथ है। कितनी अच्छी बात है। मिनिमम किसी का बारे में अगर पता है, इतना तो पता है कि वो आया और इस डेट को आया। बाकी चलो जीवन कहानी तो नेक्स्ट स्टेप है। महात्मा गांधी का चलो बहुत सारे हमको उनके स्टोरीज नहीं पता हो, उनके इंसिडेंट्स नहीं पता हो, उन्होंने क्या-क्या किया, कितने समय जेल में रहे, कुछ नहीं पता हो, लेकिन इतना तो पता होगा जयंती है, वो आए थे, और फिर दूसरा सेकेंड अक्टूबर है, इतना भी पता होता है। लेकिन अगर ये यही दोनों नहीं पता, क्या कहेंगे फिर, क्या जानते हैं उसके बारे में फिर? मिनिमम से मिनिमम है ना। बाबा कहते हैं शिवरात्रि मनाते पता ही नहीं, तुम जयंती मनाते हो परंतु असल में कब बाप आए थे ये कोई भी नहीं जानते। है ही आयरन एजेड पत्थर बुद्धि। नाथ भी नहीं कहेंगे क्योंकि राजा रा, पत्थर <laughs> बाबा कहते पारसनाथ थे, इस समय पत्थरनाथ है, ये बोला बाबा ने। फिर बोला नाथ भी नहीं कहेंगे क्योंकि राजा रानी तो है नहीं।
नाथ वर्ड थोड़ी यूज करते हैं। पहले यहाँ दैवी राजस्थान था, फिर आसुरी राज्य बन जाता है। यह खेल है। वह हद का ड्रामा, यह बेहद का ड्रामा। वर्ल्ड की हिस्ट्री, ज्योग्राफी आदि से अंत तक तुम अभी जानते हो और कोई भी नहीं जानते। भारत में जब देवी देवता थे तो सारी सृष्टि के मालिक थे और भारत में ही थे। तो बाप भारतवासियों को स्मृति दिलाते। देखो बाबा सामने याद दिला रहे, क्या दिला रहे याद? सतयुग में आदि सनातन देवी देवता, इन्हों का श्रेष्ठ धर्म श्रेष्ठ कर्म था। फिर चौरासी में उतर, चौरासी जन्मों में उतरना पड़े। ये बाप बैठ कहानी सुनाते हैं कि अब तुम्हारे बहुत जन्मों के अंत का जन्म है। एक की बात नहीं, न युद्ध का मैदान आदि ही है। भारतवासी ये भी भूल गए कि इन्हों का लक्ष्मी नारायण का राज्य था। सत्युग की आयु लंबी करने से बहुत दूर ले गए। वही ड्यूरेशन का बहुत बड़ा रोल होता है ना, अलर्टनेस का। तीन घंटे का पेपर है आपका, वो बारह घंटे का पेपर है, दो घंटे का प्रोग्राम है आपका, और फिर कह दो कि चार दस घंटे का प्रोग्राम है। मतलब फिगर के कारण ही तो हम सारा अपना पूरा एडजस्ट करते हैं ना। आधा घंटा इस लगेगा भाई, एक घंटा मुरली का है, आधा घंटा पुरुषार्थ का है, अकॉर्डिंगली सारा एडजस्ट कर किया जाता है। एक छोटी सी दिनचर्या बनानी हो उसमें भी फिगर्स का महत्व होता है। और इतने बड़ा कल्प की आयु, कोई फिगर नहीं, कोई ये कह देता है, कोई वो कह देता है। सबसे बड़ी डार्कनेस है। तो बाबा कहते एक की बात नहीं, तो बाप समझाते कि मनुष्य को भगवान कह नहीं सकते, मनुष्य मनुष्य की सदगति कर नहीं सकते। एनी ह्यूमन फिगर उसको भगवान नहीं कह सकते, ये लॉ है। देव आत्मा, परमात्मा नहीं, क्योंकि भगवान is one. God के साथ कभी भी प्लूरल नहीं यूज करते, गॉड्स वो एक अलग बात है, इंग्लिश में थोड़ा वो देवी देवताओं के लिए वैसे कह दिया, पर अदरवाइज ईश्वरीय, ईश क्या बोलते, बधाइया, तो ईश्वरा <laughs> या वर्ड नहीं आता है प्लूरल नहीं, परम पिताए नहीं, वर्ड ही नहीं है, शब्द कोश ही नहीं है, शब्दकोश में ऐसे कोई शब्द ही नहीं है। इसलिए बाबा कहते हैं मनुष्य मनुष्य की सदगति, देवताओं के लिए कहते हैं देवताएं, गॉड्स गॉडेसेस, कहावत है कि सर्व का सदगति दाता पतितों का पावन करता एक है, यह है झूठ खंड। सच्चा बाबा सचखंड स्थापन करने वाला है। गॉड is truth. तो जो ट्रुथ है वो जो दुनिया भी बनाएगा कैसा बनाएगा? जिसकी जो स्पेशलाइजेशन है तो उसकी जो प्रोडक्ट भी होगी ना, तो best architect of the world है, तो उसका जो प्रोडक्ट भी होगा ना, तो उसका महल, वो घर भी महल की तरह देखने लायक होगा। सच गॉड is truth क्या बनाएगा? आज की दुनिया बनाएगा।
ब्रांड नेम होता है ना, तो वो उस हिसाब से बनाएगा।
भक्त पूजा करते हैं, परंतु भक्ति मार्ग में जिसकी भी पूजा करते आए हैं, एक की भी बायोग्राफी नहीं जानते। शिव जयंती तो मनाते, बाप है नहीं दुनिया का रचयिता, हेवनली गॉड फादर, बेहद सुख देने वाला। सतयुग में सुख था, वह कैसे और किसने स्थापन किया? नरकवासियों को स्वर्गवासी बनाया, भ्रष्टाचारियों को श्रेष्ठाचारी देवता बनाया। ये तो बाप का ही काम है। तुम बच्चों को पावन बनाता हूँ। बाबा के कितने कितने काम है आज नोट करो। तो भ्रष्टा नरकवासियों को स्वर्गवासी बनाया। फिर पहले बोला था सचखंड, पत्थरनाथ, हाँ पारसनाथ, नरकवासियों को स्वर्गवासी बनाया, हाँ भ्रष्टाचारियों को श्रेष्ठाचारी बनाया। ये तो बाप का ही काम है। इतनी करप्टेड वर्ल्ड में एकदम निस्वार्थ वर्ल्ड बनाना, भ्रष्टाचार किसे कहते हैं? उस फिजिकल वे से सोचो, एकदम निस्वार्थ। कई कहते हैं ऐसे भी लोग होते हैं दुनिया में, जब नए नए आते हैं देखते हैं, क्योंकि इतना सा मुंह खोले उसके भी पैसे लेते लोग, <laughs> नहीं, इतना मनी माइंडेड और भ्रष्टाचार हो गया। मतलब क्या है विदेशों में, क्या है, सुन रहे हैं डॉक्टर, साइकियाट्रिस्ट आधा घंटा सुन रहा है सिर्फ, उसका भी है ना। <laughs> तो भ्रष्टाचारियों को श्रेष्ठाचारी देवता बनाया, और फिर बाकी पतित को भी भ्रष्टाचार बाबा कहते हैं, दूसरा लेवल का मीनिंग है। ये तो बाप का ही काम है, तुम बच्चों को पावन बनाता हूँ, तुम स्वर्ग के मालिक बनते हो। फिर तुमको पतित कौन बनाता है? ये रावण। मनुष्य कह देते सुख दुख ईश्वर देते हैं, बाप कहते मैं तो बाबा वापस कह रहे हैं, बच्चे मैं तो सबको सुख देता हूँ। बाबा को देखते ही क्या फीलिंग आ रही है? जैसे एक इनोसेंट बच्चा होता है ना, उसको देखते ही सबको प्यार आता है, क्योंकि इनोसेंट है, सच्चा है। शिव बाबा को देखते ही क्या होगा? सुख और दुख देने वाला होगा तो उसको देखकर क्या लगेगा? <laughs> अच्छा भी फील नहीं करेंगे हम उसको। तो बाप कहते मैं तो बच्चे सबको सुख ही देता हूँ। आधा कल फिर तुम बाप का सिमरन नहीं करेंगे, फिर जब रावण राज्य होता है तो सबकी पूजा करने लग पड़ते। ये तुम्हारा बहुत जन्मों के अंत का जन्म है। कहते बाबा हमने कितने जन्म लिए? बाप कहते हैं बच्चे, क्या कह रहे बाबा सामने, तुम अपने जन्मों को नहीं जानते हो। तुमने पूरे चौरासी जन्म लिए हैं, तुम इक्कीस जन्म लिए बेहद के बाप से वर्षा लेने आए हो। अर्थात सच्चे सच्चे सत्य बाबा से सत्य कथा नर से नारायण बनने हैं। बन, नर से नारायण बनने का ज्ञान सुनते हो। यह है ज्ञान, वह है भक्ति। ये स्पिरिचुअल नॉलेज सुप्रीम रूह आकर देते हैं। बच्चों को देही अभिमानी बनना पड़े। आ जाओ वापस पॉइंट ऑफ लाइट। देही अभिमानी, मैं चमकता हुआ बिंदी, एकदम पावरफुल। बाबा कहते बच्चे अब इसके लिए जब तक किसको कौन कौन कह रहा है ये क्लियर हुआ, किसको बोल रहा है बाबा, बच्चे वर्ड किसको बोल रहा है? जो उसका बच्चा है, शरीर को थोड़ी बोल रहा है। तो बच्चे तुम अपने जन्मों को नहीं जानते हो, तो इसके लिए देही अभिमानी बनना पड़े। अपने को आत्मा निश्चय कर मामे कम याद करो। आ गए कुटिया में, ज्योति चमक रही है। आत्मा निश्चय करो। शिव बाबा तो सभी आत्माओं का बाप है। आत्मा इस सब परम धाम से पाठ बजाने आती है शरीर में। इसको कर्म क्षेत्र कहा जाता है। बड़ा भारी खेल है। आत्मा में बुरे व अच्छे संस्कार रहते हैं, जिस अनुसार ही मनुष्य को जन्म मिलता है, अच्छा व बुरा। ये जो पावन था अभी पतित है ततत्वम। मुझ बाप को इस पराये रावण की दुनिया, पतित दुनिया में, पतित शरीर में बाबा कह रहा है, देखो मुझे कहाँ आना पड़ रहा है। कितना प्योर, कितना स्पेशल, कितना बड़ा। कोई आने वाला हो घर में तो कैसे, घर को भी हम कितना अच्छा रखते हैं, नहीं? कोई एक सिंपल गेस्ट भी आने वाला हो तो वो घर अच्छा होता है, सेट कर लेते हैं। शिव बाबा कहते हैं देखो मुझे, मुझ बाप को इस पराये रावण की दुनिया पतित शरीर में आना पड़े। अब इतना बड़ा मैं आऊंगा तो जो शरीर लूंगा थोड़ा तो बेटर होगा ना, मतलब वो आत्मा, मतलब बाकियों से तो बेस्ट तो होगी ना वो आत्मा। अब हम कहते हैं उसमें भी क्वेश्चन मार्क करते हैं, इस शरीर में क्यों आया, इस घर में तुम क्यों आया, मेरे इस घर में क्यों नहीं आया, सन्यासी के शरीर में क्यों नहीं आया। उसको तो अमंगस्ट एवरीबॉडी उसको देखना है ना बेस्ट आत्मा कौन सी है, इतना तो वो करे। बाबा कहते मुझे पतित शरीर में आना पड़ता है, आना जो पहले नंबर में जाना है। कितना देखो बाबा का और लौकिक गुरु को अगर कंपेयर करो इसमें तो गुरु चाहे कितने भी सेंट, मतलब चाहे वो बहुत सतो प्रधान या जो भी कहने के लिए होंगे एंड है भी, पर ब्रह्मा बाबा की निरंकारिता की जो लेवल है वो लेवल कोई भी निरंकार ईगो में कोई भी गुरु की नहीं थी। मतलब इतना कुछ करके भी भाई बाबा करा रहा है, मैं कुछ भी नहीं कर रहा हूँ। और जैसे कोई कहे ना भाई मुझे बाबा से कनेक्शन है, राइट है बाबा से कनेक्शन, मतलब उसको बिल्कुल मान नहीं दो तो भी चलेगा। गुरु हम लोग को सिखाते थे भाई गुरु को प्रणाम करो, तुम रोज आती, वो खुद ही सिखाते थे कि खुद मुझे प्रणाम <laughs> किया करो। कितनी निरंकारिता की लेवल है। तो अब ऐसा कोई गुरु तो है नहीं इतनी निरंकारिता। और कितनी बार तो बाबा सन्यासियों को जब बोला ना, शिव भाई बताते हैं ना कि वो आया सन्यासी, बिठाया बहनों ने, तो वो नीचे बिठा दिया मतलब तख्त पे। तो जब बाबा आए मिलने वापस, जब फिर बाबा से मिलने आया तो बाबा उठ के उसको वहां बिठाया अपनी जगह पर, आप वहां बैठे। तो बाबा कहते हैं कि मुझे आना भी पहले नंबर में जाना है, जो उस शरीर में आना है जो पहले नंबर में जाना है। सूर्यवंशी पूरे चौरासी जन्म लेते, यह है ब्रह्मा और ब्राह्मण, बाप समझाते रोज है। लेकिन पत्थर बुद्धि को पारस बुद्धि बनाना, पत्थर बुद्धि बोलते जाओ बोलते जाओ असर ही नहीं पड़ता है। ऐसों को पारस बुद्धि बनाना हाँ, मासी का घर नहीं है। <laughs> राइट। कितना समय लग जाता है, कन्वीनियंट होता है अब, बस कहते जाओ।
भागंती हो जाते हैं, भागंती हो जाते हैं।
हम्म, भागंती भी हो जाए। हे आत्माएं, अब देही अभिमानी बनो। हे आत्माएं, बाबा बार बार बोल रहा है, सामने देखो, एक बाप को याद करो और राजाई को याद करो। देह के संबंधों को छोड़ो तो पारस बुद्धि बन जाएगी। मरना तो सबको है, सबकी अब वानप्रस्थ अवस्था है। एक सदगुरु बिगर सर्व का सदगति दाता कोई हो नहीं सकता। बाप कहते हैं, हे भारतवासी बच्चों, तुम पहले पारस बुद्धि थे। गाया हुआ है कि आत्मा परमात्मा अलग रहे बहुकाल। तो पहले पहले तुम भारतवासी देवी देवता धर्म वाले थे और, और धर्म वाले पीछे आए हैं, तो उन्हों के जन्म भी थोड़े होते हैं। सारी सृष्टि का झाड़ कैसे फिरता है वो बाप बैठ समझाते हैं। जो धारणा कर सकते हैं उनके लिए तो बहुत सहज है। आत्मा धारण करती है, पुण्य आत्मा और पापात्मा तो आत्मा बनती है। तुम्हारा अंतिम चौरासीवा जन्म है, तुम वानप्रस्थ अवस्था में हो। वानप्रस्थ अवस्था वाले गुरु करते हैं मंत्र लेने के लिए। तुमको अब बाहर का मनुष्य गुरु करना नहीं है। अब हमारे कोई भी बाहर के गुरु नहीं हो। बहुतों ने वीडियो ऑफ क्यों किया हुआ है? बहुतों ने वीडियो ऑफ किया हुआ है। तो बाबा कहते हैं, क्या कहा? बाहर का मनुष्य गुरु करना नहीं है। बाबा कहते हैं, तुम सभी का मैं बाप टीचर सदगुरु हूं। सदगुरु मिल गया ना, फिर फिर गुरु। तो बहन थी तो उसने गुरु किए हुए थे। बाबा मिले अब एक बाप दादा, तो बाबा ने पूछा, मतलब दूसरे ने कहा कि भाई ये तो गुरु के पीछे जाती है। तो युगल ने कहा, तो बाबा ने अव्यक्त बाप दादा ने कहा, एक ही वर्ड का, बीज को पकड़ो, टाल टालियों को पकड़ने से क्या फायदा। फिनिश। <laughs> पूरा सार बता दिया बाबा ने। तो बाबा कहते बच्चे बीज को पकड़ो, तो तुम्हारा अभी तुमको कोई लौकिक गुरु करना नहीं है। और एक्चुअली देखा जाए तो सीखते कम है गुरु से। वो रियल गुरु तो वैसे भी द्वापर युग के गुरु तो रहे ही नहीं ना, कलयुग के गुरु है। अगर द्वापर युग के गुरु हो तो भी वाजिब है कि ठीक है, बट तुम सभी का मैं बाप टीचर सदगुरु,
अभी अभी जो है दीदी उनको गुरु की जगह
तो उसके पीछे लोग फंसे हुए हैं। ये कन्याएँ जो वो प्रवचन आदि करती है, उनको पूछा, अच्छे अच्छे प्रवचन करने वाली आजकल कन्याएँ ना, मतलब संदली में बैठ के कुछ, तो उसको पूछा तो बोला कि हाँ हम लोग तो शादी करेंगे, हम तो नॉर्मल लाइफ लीड करेंगे। तो और लोग उसको बेचारे को गुरु मान रहे हैं। हम्म।
और पूरा मेकअप करके सब कुछ करके मतलब हिसाब।
हाँ, हम्म, ना नहीं है ये लौकिक देह, देहधारियों में, उसमें अपना ना टाइम मनी एनर्जी वेस्ट करना है। समझदार जो होगा वो इसमें नहीं करेगा। सदगुरु मिल गया ना, चाहिए क्या था वो मुझे मिल गया ना, ज्ञान ही चाहिए था ना। मुरली से बियॉन्ड कोई ज्ञान है? कोई नहीं है। और ब्रह्मा बाबा से बियॉन्ड कोई रोल मॉडल है परफेक्शन में? तो बाबा कहते मुझे कहते ही है पतित पावन श्री बाबा, अभी स्मृति आई है। सभी आत्माओं का यह बाप है, आत्मा सत्य है, चैतन्य है, क्योंकि अमर है, सभी आत्माओं में पाठ भरा हुआ है। बाप भी सत्य चैतन्य है। वह मनुष्य सृष्टि का बीज रूप होने के कारण कहते हैं कि मैं सारे झाड़ के आदि मध्य अंत को जानता हूँ, इसलिए मुझे नॉलेजफुल कहा जाता है। तुमको भी सारी नॉलेज है कि बीज से झाड़ कैसे निकलता है। झाड़ बढ़ने में तो टाइम लगता है ना। बाप कहते मैं बीज रूप हूँ, अंत में सारा झाड़ जड़जड़ीभूत अवस्था को पाता है। अभी देखो देवी देवताओं धर्म का फाउंडेशन है ही नहीं, वाजिब है ना ये भी, क्योंकि बढ़ गया बढ़ गया झाड़, तो जितना बढ़ता है बाबा हमेशा इस मनुष्य सृष्टि को बैनियन ट्री, बड़ का झाड़, तो उसका तना दिखता ही नहीं है, नहीं वो वाला बोटानिकल गार्डन, तना कहाँ दिखता है। तो इसी तरह देवी देवता धर्म है नहीं, तना है नहीं, प्राय लोप है। जब देवी देवता धर्म गुम हो जाता है तब बाप को आना पड़े। एक धर्म की स्थापना कर बाकी सबका विनाश करा देते हैं। प्रजापिता ब्रह्मा द्वारा बाप स्थापना करा रहे आदि सनातन देवी देवता धर्म की।
तुम आए हो भ्रष्टाचारी से श्रेष्ठाचारी बनने, ये ड्रामा बना हुआ है, इनकी एंड नहीं होती है। बाप आते हैं, आत्माएं सब ब्रदर्स है, मूल वतन में रहने वाली, जो उस एक बाप को सब याद करते हैं। दुख में सिमरन सब करे। रावण राज्य में दुख है, यहाँ सिमरन करते हैं तो बाप सर्व का सदगति दाता एक है, उनकी महिमा है। बाप न आए तो पावन कौन बनाए? क्रिश्चियन, इस्लामी आदि जो भी मनुष्य है इस समय सब तमो प्रधान है। सभी को पुनर्जन्म जरूर लेना है। अभी पुनर्जन्म मिलता है नरक में, ऐसे नहीं कि सुख में चले जाते हैं। सृष्टि एक है ना, आत्मा शरीर छोड़ेगी सूक्ष्म वतन में तो वही जाएंगे, और अगर जाने वाले भी सूक्ष्म वतन में इधर आएंगे ही, बाकी तो फिर यहाँ से यहीं ट्रांसफर होंगे, सूक्ष्म वतन में भी नहीं जाएंगे वो दुनियावी आत्माएं। केवल वही जाते हैं जो ब्राह्मण आत्माएं हैं, जिनको बाबा को थोड़ा मलम पट्टी करना है। शांतिबेन जी का जब अव्यक्त हुए तो बाबा ने बोला कि इस बच्ची ने बहुत तन के द्वारा भोगा है, तो इस बच्ची को थोड़ा बाबा रिलैक्स करेगा, इसलिए चार पांच दिन बाबा ने सूक्ष्म वतन में रखा। फिनिश। ऐसों को जिनको बाबा को रखना है। इस नहीं, नहीं कैसे क्यों जाएगी वो, उनको पता ही नहीं। परम नहीं, बाद में लास्ट में तो वो तो फिर पेमेंट करनी है ना, सारी टैक्स की पेमेंट। अभी अभी की बात करें, अभी नहीं। लास्ट में तो सबको पेमेंट करनी, वो तो वाया जाएंगे ही जाएंगे, अभी सबका नहीं है। तो हम ब्राह्मण आत्माएं जरूर जाएंगे अगर बीच में चला गया शरीर।
तब सूक्ष्म वतन टोल गेट बन जाएगा, सबको पेमेंट करके।
हाँ, वो तो, वो तो है ही लास्ट वाला। हाँ, तो हम ब्राह्मणों का, सिर्फ ब्राह्मणों का, सबका थोड़ी होगा। हम्म, हम्म। वो अभी पता नहीं, मतलब एग्जैक्ट संदेश ही नहीं रही ना। गुलजार दादी, बड़ी दादी के समय तो संदेशी थी, तो बताया कि दस दिन था, तेरह दिन था, बाबा ने रखा था। जानकी दादी संदेशी नहीं थी एग्जैक्ट। गुलजार दादी
यदि लास्ट में सभी आत्माओं के लिए सुख सुवतन होगा।
को पुनर्जन्म जरूर यहाँ ही लेना है। अभी पुनर्जन्म मिलता है नरक में, ऐसे नहीं कि सुख में चले जाते। जैसे हिंदू धर्म वाले कहते हैं कि स्वर्गवासी हुआ तो जरूर नरक में था, अभी स्वर्ग में गया, तुम्हारे मुख में गुलाब। स्वर्गवासी गया तो अच्छा ही हुआ ना।
तुम्हारे हेवनली अबोर्ड तो तुम्हारे मुख में गुलाब बोले क्या? सेशन में, लेक्चर में बोले? नहीं बोले। भगवान के पास गया, स्वर्ग में गया तो अच्छा ही हुआ। तो जब स्वर्गवासी हुआ, सेकंड क्वेश्चन, फिर उसको नरक के आसुरी वैभव क्यों खिलाते हो? पितृ खिलाते हैं ना, बंगाल में मछली अंडे आदि खिलाते। अरे उनको ये सब खाने की दरकारी क्या है? वापस कोई जा नहीं सकता, यहाँ की चीजें क्यों खिलाते हो फिर? जबकि पहले नंबर वालों को चौरासी जन्म लेना पड़ता है। इस ज्ञान में कोई तकलीफ की तो बात ही नहीं है। भक्ति मार्ग में कितनी भक्ति है, कितनी मेहनत है। राम राम जपते रोमांच खड़े हो जाते, ये सब है भक्ति मार्ग। ये सूर्य चांद आदि रोशनी करने वाले हैं, ये देवता थोड़ी है। वास्तव में ज्ञान सूर्य, ज्ञान चंद्रमा और ज्ञान सितारे यहाँ की महिमा है। अच्छा, मीठे मीठे सिके लदे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा
रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को को नमस्ते।
बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की
रूहानी बाप दादा को याद प्यार नमस्ते, good morning.
good Morning
Thank you Baba.
Thank you Baba, thank
thank you Baba, thank you.
शुक्रिया बाबा।
धारणा के लिए सार है, इस अंतिम चौरासीवें जन्म में कोई भी पाप कर्म विकर्म नहीं करना है। इस अंतिम चौरासीवें जन्म में कोई भी पाप कर्म नहीं करना है। पुण्यात्मा बनने का पूरा पूरा पुरुषार्थ करना है। संपूर्ण पावन बनना है। दूसरा है, अपनी बुद्धि को पारस बुद्धि बनाने के लिए देह के सब संबंधों को भूल देही अभिमानी बनने का अभ्यास करना है। अपने देह के सब संबंधों को भूल देही अभिमानी बनने का अभ्यास करना है। वरदान है कंपनी और कंपेनियन को समझकर साथ निभाने वाले श्रेष्ठ भाग्यवान भव। कंपनी और कंपेनियन को समझकर साथ निभाने वाले श्रेष्ठ भाग्यवान भव। ड्रामा के भाग्य प्रमाण आप थोड़ी सी आत्माएं हो जिन्हें सर्व प्राप्ति कराने वाली श्रेष्ठ ब्राह्मणों की कंपनी मिलती है, मिली है। सच्चे ब्राह्मणों की कंपनी चढ़ती कला वाली होती है। वे कभी ऐसी कंपनी नहीं करेंगे। देखो, सच्चे ब्राह्मणों की कंपनी करो, ब्राह्मणों में भी ऐसी कंपनी नहीं करेंगे जो ठहरती कला में आ जाए। न मेरा पुरुषार्थ ऊपर जाता है न नीचे जा रहा है, वहां का वहां है। और फिर जो सदा श्रेष्ठ कंपनी में रहते हैं और एक बाप को अपना कंपेनियन बनाकर उनसे ही प्रीति की रीति निभाते हैं, वही श्रेष्ठ भाग्यवान है। तो ये है श्रेष्ठ भाग्यवान, कंपनी और कंपेनियन। तो ब्राह्मणों में भी उनकी कंपनी करो जिनकी चढ़ती कला है, जिनकी ठहरती कला, जो हम उसके साथ रहे वो ऐसी बातें सुनाए तो ऊपर तो जा नहीं सकते और नीचे चलो ना जाए। हम्म नहीं, संग मेरा, मुझे इसका इम्पैक्ट ना हो। अगर लगता है ऐसा संग का इम्पैक्ट होता है, यहाँ तक कि आ, कोई कहे ना कि इधर ना, दादी हमेशा कहती थी कोई तुम्हारा मित्र नहीं होना चाहिए या सब मित्र होने चाहिए। मित्रता मतलब मैं दिल की लेन देन करूं वो मित्रता नहीं है। मित्रता मतलब रूहानी लेन देन करो। मित्रता मतलब समाचारों की लेन देन नहीं है। अच्छा, ब्राह्मण परिवार का भी समाचार है ना, बीबीसी ब्राह्मण ब्रॉडकास्टिंग कमीशन, तो उसके भी बड़े समाचार होते हैं। अच्छा, उस सेंटर में उस ब्राह्मण का इस तरह, हमें इंटरेस्ट नहीं है इनका। तो बाबा कहते हैं <laughs> तो इसलिए ऐसे कभी भी ये कंपनी नहीं रखो, और न ऐसे ऐसा मित्र नहीं है, वो मित्र नहीं है, कौन है फिर, समझ जाओ कौन है। तो मैं सदा श्रेष्ठ कंपनी और कंपेनियन रहने वाली, श्रेष्ठ कंपनी में रहने वाले रहने वाली और बाप को कंपेनियन समझने वाली आत्मा हूँ, भाग्यवान आत्मा। भाग्यवान का है ना, इसको कहेंगे भाग्यवान। आज का, आज वेडनेसडे है ना, आज इवनिंग का टॉपिक यही है, निश्चिंत जीवन भाग्यवान जीवन, यही वाला टॉपिक है शाम की क्लास का। तो बाबा कहते हैं, स्लोगन है, मन और बुद्धि को एक ही पावरफुल स्थिति में स्थित करना, यही एकांतवासी बनना है। मन और बुद्धि को एक ही पावरफुल स्थिति में स्थित करना।
यही एकांतवासी बनना है। ठीक है। अच्छा, परमात्मा प्यार, शिव बाबा का प्यार कितनी ले रही है? थर्ड तारीख। परमात्मा प्यार में ऐसे समाये रहो जो कभी हद का प्रभाव अपनी ओर आकर्षित न करे। सदा बेहद की प्राप्तियों में मगन रहो, जिससे रूहानियत की खुशबू वातावरण में फैल जाए। बाबा के प्यार में समाये रहो। ठीक है। तो ली बाबा की किरणें कितनी ली पूरे पूरे एक घंटा में ली या चार पांच बार याद आया बाबा? सामने था बाबा, वेरी गुड। पूरा फुल आत्मा चमक गई। आज का हमारा थीम था ना सुबह की क्लास मुरली के पहले। ठीक है जी, तो ये।